नमस्ते उपस्तित एक नया वीडियो लेकर आज माय आपको SBI का निकासी फॉर्म कैसे भरेंगे आप उन्हीं के बारें बताने वाला हूँ हर एक पॉइंट को बारें के सुचने का कोक्सिस करूँगा जिसे कि आपको हर एक पॉइंट को बहुत आप आसानी समझ सके तो आएए चलते हैं सीधे वीडियो पर देखिए SBI का निकासी फॉर्म कुछ इस तरह का होता है अगर आपको पैसे निकालना है SBI bank account से तो सबसे पहले आपको यह फॉर्म भरना होता है और इसके साथ आपको एक पास्बुक ले जाना होता है, जिस भी पास्बुक से आप पैसे निकालना चाहते है हैं, उस पास्बुक के साथ इस फॉम को भर के आपको एटेचmän कर देना होता है, तो आएए बताते हैं अब हम आपको इसको कैसे वरना है देखिए सबसे उपर में पहले लिखा हुआ है खाता धारक का नाम अर्थात इंग्लीज में लिखा हुआ है नेम आप दे अकॉंट होल्डर यानि कि आप जिस भी खाते पास्बुक से आप पैसे निकालना चाहते हैं उस पास्ब नृट ना होता है आए अप अब को कॉल अब लिफs शाथ में चलेंगे तो यहां देखिए सक्नाय ब्रांच लिखा हो है यह है उस ब्रांच का नम लिखना रहा है तो मैं फिलाल उस बहुत का नाम लिख दे रहा हूं उसके कि बा DF फिर आप यहां चलेंगे तो खाता सं संख्या से आप एसे निकालना चाहते हैं वह खाता संख्या आप यहां पर लिग डाले कि कोटान मर लिग देने के बाद आपको फिर कुन लिख पर समझे कि मुझे का मतलब तो तो आप मुझे पर क्लिक करें और अगर हमें यानि कि आप और आपके साथ कोई और भी परसंट जा रहा है पैसे निकालने तो आप हमें पर क्लिक करें हैं हलाकि इसको ध्यान देने के ज़रुवत नहीं आप यहां ऐसे भी छोड़ सकते हैं अधरवाज आपको मैं समझाने के कोशिश करने के लिए मैं आपको बताया हूँ कि मुझे और हमें यहां क्यों लिखना होता है उसके बाद यहां पर आपको जितने भी पैसे निकालने होता है वो पैसे आप अंक में लिख डाले तो मैं फिलाल पांच जार रुपे निकालने जा रहा हूँ तो यहां पर पांच जार लिख दे रहा हूँ उसके बाद आपको यहाँ बन रुपे और रुपे लिखा हुआ है, अब यह 5000 जो रुपे है इसको आपको याँ तो हिंदी में या इंग्लिस में आपको लिखना होता है तो अगर हिंदी में लिखते हैं तो पूरी सब्दों में लिखें और इंग्लिस में लिखते हैं तो पूरा वोल लेटर में आपको लिखना होता है तो मैं फिलाल हिंदी में इसको लिख दे रहा हूं उसको लिग देने के बाद यहां मात्रिय वनली पर खुद लिखा हुआ है इसके बाद आपको कुछ नहीं करना होता है उसके बाद फिर आप नीचे चलें यहां लिखा हुआ है आपके अकॉंट में जो भी रेजिस्टर्न मोबाइल नमबर है वह आप मोबाइल नमबर डालें पान के नहीं पर प्युद्वर्वत तब आप 50,000 जएदे ज्यादा पैसे निकालना चाहते हैं अगर आप 50,000 कम पैसे के लिए जा रहा है तो आपको पैन नमर देने की ज़रूरत नहीं है यहां पर आपको ऐसे ही छोड़ देना यहां पर कुछ नहीं करना वता है उसके बाद यहां पर देखे खाता धारक का अस्तक्षर या अंगुठे का निशान अगर खाता धारक अगर signature करना जानते हैं तो यहां पर signature कर दे अगर वो signature करना नहीं जानते हैं तो यहां पर अंगुठा left thumb का आप कोई भी अंगुठा का निशान आप यहां पर लगा देना चाहे left हो या right हो कोई भी आप लगा सकते हैं तो signature करना फिलाल मैं जान रहा हूं तो मैं signature कर दे रहा ह सिगनेचर कर देने के बाद यहां देखे लिखा हुआ है कार्याला उपयोग होती फोरी ओफिस यूजिल इंगलिसमें यानि कि इसमें आपको कुछ नहीं कोड़ना होता है तो इस तरह से यह जो फ्रंट वेज है आप इसको पुरी तरीके से भर चुके हैं अब एक काम और करन अनले होता है और बेट सत्यूद देने के बाद यहां पर आपको जो सिगनेचर करना होता अ थो सी आप करदे sitting अजो अजहा कि ओडियान देने वाली बात है कि जो आप सिगनेचर कर रहे हैं वो सिगनेचर से आपके पासबूक lunar को मैं में में मैच होना चाहिए यानि कि जिस समय आपने खुलवाया था उसी समय का सिगनेचर मैच होना चाहिए यह आपको गलत भी हो सकता है जिस समय आपने खुलवाया था उस समय का जो सिगनेचर होगा और अभी का जो सिगनेचर होगा वो दोनों मैच किया जाएगा उसके बाद ही इस को आगे बढ़ाया जाएगा तो इसलिए आपको जभी ये फर्म बने आप अगर यहां दो सीञेचर करते हैं और यहां अगर आप को आद खुलाए थे तो जो कि उसी तरह चाहिए तो कुछ इस तरह से आप का निकासी फर्म भर सकते हैं यही था कुछ वीडियो अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और ज्यादा से ज्यादा से एर करना न भूलिए धन्यवाद